तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। इसमें कहता है टू कॉन्सेंट्रिक सेल्स हैं having mass m one and m two and radius r one and r two. देखो r two is greater, two concentric cell मतलब ये अंदर से खाली है यार, सेल मतलब होता है ये अंदर से ये खाली है, तो सेल की वजह से यहाँ पर अंदर में जो होता है वो फील्ड जीरो होता है, तो फोर्स जीरो रहता है सेल के अंदर, ठीक है। तो अब तुम देखोगे ये जो सेल है वो ये कह रहे हैं कि टू कॉन्सेंट्रिक सेल है, एक की रेडियस आर वन है और दूसरे की रेडियस ये वाली जो रेडियस है वो आर टू है, और r two is greater than r one. तो ये r two, what is the force exerted on this system, particle of mass m one at a distance r one plus r two. तो r one plus r two distance कहाँ आ जाएगा बताओ, r one plus r two इनके इधर ही कहीं आएगा, तो ये डिस्टेंस स्मॉल आर है और यहाँ पर पॉइंट पी है, यहाँ पर ले जाके एक मास एम वन रख दिए, तो एम वन रख दिए तो इस एम वन पर कितना फोर्स लगेगा ये हमें निकालना है। तो इस स्मॉल आर की वैल्यू है r one plus r two और हाफ से डिवाइड कर दे, तो इस स्मॉल एम पे जो आउटर वाला जो ए एम टू है, तो एम टू तो कोई फोर्स नहीं लगाएगा, लेकिन जो एम वन है ये इसके लिए ये पॉइंट बाहर में आ जाएगा और एम टू के लिए ये पॉइंट इन साइड आ जाएगा। तो फोर्स इस पार्टिकल पे जो ये पार्टिकल है एम वन, इस एम वन पर एम टू की वजह से फोर्स जीरो हुआ और एम वन की वजह से फोर्स होगा, तो मतलब कुल मिला के ये पॉइंट ऐसे होगा। तो ये एम वन है, ये एम वन है, कैपिटल एम वन है, तो ये यहाँ से ये जो है वो कैपिटल एम वन है और कैपिटल एम वन है, और यहाँ से एक स्मॉल आर डिस्टेंस पे ये वाला जो है स्मॉल एम वन रखा हुआ भाई, तो स्मॉल, हाँ स्मॉल एम वन रखा हो तो इस पे कितना फोर्स लग रहा है, तो इस पे इन दोनों के बीच फोर्स निकाल लो, तो इन दोनों के बीच फोर्स क्या है भाई, जी कैपिटल एम वन और स्मॉल एम वन और डिवाइडेड बाई ये डिस्टेंस आर का स्क्वायर सिंपली। तो आर की वैल्यू का स्क्वायर कर दोगे तो फोर जी कैपिटल एम और small m one divided by r one plus r two का होल स्क्वायर, क्योंकि आउटर वाले की वजह से तो कोई फोर्स ही नहीं लगेगा, there is no force exist due to ये आउटर वाले, इसकी वजह से जो फोर्स है वो बाई जीरो लगेगा, अंदर में कोई फोर्स होता ही नहीं है।